हेलो my dear friends, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा चमत्कारी उपाय, तुलसी माता के आगे आप अपनी Wish बोलेंगे और वो 2 घंटे के अंदर अंदर पूरी हो जाएगी। बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ज़्यादा चमत्कारी उपाय है ये। आप सबको पता है कि तुलसी माता कितनी ज़्यादा मनोकामनाएं पूरी करती हैं। अगर तुलसी माता की पूजा करोगे नियमित रूप से तो सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी, घर में सुख समृद्धि आएगी, लक्ष्मी माता का स्थायी रूप से वास होगा, घर में लक्ष्मी आएगी, धन आना शुरू हो जाएगा। और अगर घर में लड़ाई झगड़े कलेश रहते हैं तो वो भी दूर हो जाएंगे। अगर आप डेली नियमित रूप से तुलसी माता की पूजा करोगे, जल चढ़ाओगे, शाम को घी का दिया जलाओगे, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आपने भी घर में तुलसी माता रखी हुई है तो उनकी सेवा करें। ऐसे नहीं है कि तुलसी माता है पर आप सेवा नहीं करते, उनकी नियमित रूप से सेवा करें। मॉर्निंग में जल देना है, लाल चुनरी हमेशा उन पे चढ़ा के रखें, शाम को घी का दिया जलाएंगे, धूप बत्ती जलाएंगे तो बहुत जल्दी आपकी विशेष पूरी होंगी। ठीक है, अब मैं आपको महाचमत्कारी उपाय के बारे में बताती हूँ कि कैसे 2 घंटे के अंदर अंदर अपनी Wish पूरी करवानी है। आपने ये करना है थर्सडे वाले दिन। कहा जाता है, आपको भी पता होगा कि भगवान विष्णु को तुलसी बहुत प्रिय है। तुलसी को लक्ष्मी माता का ही रूप माना जाता है, इसीलिए भगवान विष्णु की, भगवान श्री कृष्ण की पूजा में तुलसी का प्रयोग किया जाता है, तुलसी के पत्तों का प्रयोग किया जाता है। इससे बहुत जल्दी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इसीलिए थर्सडे को मंदिर जाएं भगवान विष्णु की पूजा करने या भगवान श्री कृष्ण की पूजा करने अगर जाते हैं तो तुलसी के पत्ते ज़रूर लेके जाएं, आपकी डेफिनेटली मनोकामना पूरी हो जाएगी और बहुत जल्दी पूरी होगी। आपने क्या करना है, थर्सडे वाले दिन सुबह नहा धो के आपने साफ़ सुथरे कपड़े पहनने हैं, तुलसी माता को कच्चा दूध आपने चढ़ाना है। अब कच्चा दूध कैसे चढ़ाना है, पानी में 2 चम्मच दूध डाल के, कच्चा दूध डाल के वो आपने उनको अर्पित करना है। ठीक है, फिर उसके बाद आपने क्या करना है, घी का दिया जला के और धूप बत्ती जला के आपने इस मंत्र का जाप करना है। वो मंत्र है ओम सुभद्राय नमः, ओम सुप्रभाय नमः, मातस्य तुलसी गोविंदम हृदयानंद कारिणी, नारायण पूजार्थम चिनोमी त्वाम नमोस्तुते। इस मंत्र का आपने 108 बार जाप करना है। जल चढ़ाने के बाद, धूप बत्ती और दिया जलाने के बाद वहीं खड़े होके तुलसी माता के सामने इस मंत्र का आपने 108 बार जाप करना है। ठीक है, फिर आपने क्या करना है, मंत्र जाप कर लेने के बाद आपने, अगर आप परिक्रमा कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है तुलसी की, अगर परिक्रमा नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, इसके बाद आपने उनके सामने खड़े होके अपनी मनोकामना बोलनी है। तेज़ भी बोल सकते हो और मनी मन भी बोल सकते हो, जैसे आपको ठीक लगे।
फिर आपने क्या करना है, चाहे आप जितनी देर मर्ज़ी वहाँ खड़े होकर अपनी मनोकामना बोलो, ठीक है। आपने उनसे प्रार्थना करनी है कि आप जो चाहते हो उनको आप बता दें कि मुझे ये चीज़ चाहिए, और बहुत जल्दी वो सुनेंगे, आपकी प्रार्थना स्वीकार करेंगी। ये आपने थर्सडे वाले दिन करना है। उसके बाद से आप डेली कर सकते हैं, संडे को छोड़ के। संडे को तुलसी माता पे जल नहीं चढ़ा चढ़ाते और एकादशी वाला दिन छोड़ के, ठीक है, आप कर सकते हैं। अच्छा, मंत्र जाप कर लेने के बाद और अपनी मनोकामना बोल लेने के बाद आपने क्या करना है, तुलसी के तीन पत्ते तोड़ने हैं, ठीक है। तीन पत्ते आपने तोड़ने हैं और उन पत्तों को आपने आशीर्वाद समझना है, जैसे कि ये तुलसी माता का आशीर्वाद है, और वो आपने अपने पर्स में या अपने वॉलेट में हमेशा रखने हैं। बहुत जल्दी आपकी Wish पूरी होगी। और अगर थर्सडे से स्टार्ट करके आप ये डेली करोगे, उसके बाद संडे वाला दिन छोड़ना है और एकादशी वाला दिन छोड़ना है, ठीक है। आप डेली करोगे तो बहुत जल्दी आपको इसके इफ़ेक्ट मिलेंगे। जिस दिन ये स्टार्ट करोगे दो घंटे के अंदर अंदर भी Wish पूरी हो जाती है। बहुत ज़्यादा ये इफ़ेक्टिव है। आप स्टार्ट कर दीजिए थर्सडे से, देखोगे लाइफ में कितनी जल्दी चमत्कार होते हैं, कितनी जल्दी पॉजिटिविटी आती है। भगवान श्री कृष्ण ने भी कहा था कि तुलसी माता की अगर आप नियमित रूप से पूजा करेंगे, उनको जल चढ़ाएंगे, उनको प्रसन्न रखेंगे, खुश रखेंगे, तो वो आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि लेके आएंगी, पैसा लेके आएंगी, प्रॉस्पेरिटी लेके आएंगी, बहुत सारी चीज़ें लेके आएंगी और नेगेटिविटी को दूर रखेंगी आपके घर से। तुलसी माता की सेवा करें। प्लस आपने कुछ बातों का ध्यान भी रखना है कि उनके जहाँ भी आपने तुलसी माता घर में लगाए हुए हैं उनके आसपास जूते चप्पल गंदी चीज़ें ये सब नहीं रखना और हमेशा नहा धो के ही उनकी पूजा करनी है, साफ़ सुथरे हाथों से उनको स्पर्श करना है। अगर आप पत्ते तोड़ते भी हैं तो भी आपने हाथ धो के साफ़ सुथरे हाथों से पत्ते तोड़ने हैं। और जब भी आप तुलसी माता के पत्ते तोड़ें, कई बार चाय वगैरह में डालने के लिए लोग पत्ते तोड़ते हैं, तो आप इस मंत्र का ज़रूर जाप करें, एक एक बार कर लें, चाहे तुलसी के पत्ते तोड़ने से पहले। वो मंत्र है नारायण पूजार्थम चिनोमी त्वाम नमोस्तुते। इसका अर्थ है कि आप नारायण की पूजा करने के लिए या आप पूजा में इस्तेमाल करने के लिए तुलसी के पत्ते ले रहे हैं और तुलसी माता क्षमा कर देती हैं। अगर आप तुलसी के पत्ते तोड़ रहे हैं तो इस मंत्र का अगर आप पहले जाप कर लेंगे तो फिर पत्ते तोड़ेंगे तो तुलसी माता आपकी सारी गलतियों के लिए क्षमा करेंगी और हमेशा कृपा बनाए रखेंगी, सारी मनोकामनाएं पूरी करेंगी। आप करके देखिए, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। थर्सडे से स्टार्ट करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.